हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले जहां पे सबसे ज़्यादा यहाँ पे कमेंट्स आ रहे हैं एंड वो कमेंट थे स्पेसिफिकली आप लोगों ने देखा होगा स्क्रीन के ऊपर ढेरों IT sector के शेयर्स। यस दोस्तों, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें IT sector के शेयर्स, उनमें हम लोग को ज़बरदस्त बिकवाली यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड अगर जितने भी IT sectors अगर हम लोग देखेंगे तो लाल निशान में ही हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। सो उसी के प्रति बहुत सारे लोग यहाँ पे पैनिक हो रहे हैं, सर अभी आगे क्या होना चाहिए, इतनी बड़ी गिरावट है यहाँ पे तो अभी आगे क्या होगा। तो इसी से रिलेटेड जुड़ा हुआ कुछ आप लोगों को नॉलेजेबल चीज़ यहाँ पे इसी वीडियो में सीखने के लिए मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट हमेशा की तरह कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट कर लेना। सो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों शुरुआत करें यहाँ पे तो आप देख सकते हैं निफ्टी 50 हमारा नया हाई बना के ही हम लोगों को भागते हुए देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट अगर हम लोग क्लोजिंग भी देखें तो हाई लेवल पे ही क्लोजिंग है, हायर लेवल पे ही क्लोजिंग देखने को मिल रही है, जो कि एक संकेत देता है कि अगर आज के दिन भी अमेरिकन बाजार ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया तो हमारा निफ्टी सेंसेक्स जिस रफ्तार में दौड़ रहा है शायद से वो उसी को कंटिन्यू यहाँ पे कर पाएगा। सो दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे रफ्तार की बातें ठीक है, कुछ सेक्टर्स की अगर हम लोग बात करें, कुछ सेक्टर्स मतलब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। एन एस ई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आता हूँ मैं यहाँ पे, एंड यहाँ पे अगर मैं लाइव मार्केट को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, इंडेक्स के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ और जैसे ही यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो सारे के सारे सेक्टर हम लोगों को हरे निशान में देखने को मिल रहे हैं। बट जैसे मैंने बोला कुछ सेक्टर्स, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लाल निशान में दो सेक्टर एंड भयंकर बिकवाली देखने को मिल रही है, कोई छोटा मोटा नहीं है। सो दोस्तों फार्मा की बात करें तो इसमें कोई बड़ी रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। जैसे कि मैंने किसी को कमेंट करके भी रिप्लाई दिया था कि PFIZER ने यहाँ पे कोविड वैक्सीन से रिलेटेड बातें सामने ला चुकी है, 90% इफेक्टिव है करके बोल रहे हैं, तो ऑब्वियसली बाकी फार्मा कंपनीज के लिए वो तो खबर नेगेटिव ही रहेगी, क्योंकि कंपटीशन आप बोल सकते हो, राइट। एक तरह से हम लोग कह सकते हैं जितने भी फार्मा कंपनी जो कोविड से रिलेटेड ही मतलब ये न्यूज़ चल रहे थे, भाग रहे थे, भाग रहे थे, तो वो करेक्शन आएगा ही। सो इसका अर्थ ये नहीं कि फार्मा कंपनी बर्बाद हो गए, तो ये एक पार्ट हो गया। हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले IT sector की, तो IT sector को भी अगर आप देखोगे 3.86% ओवरऑल हम लोग को गिरते हुए देखने को मिल रहा है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे किसी इंडिविजुअल स्टॉक के नाम की जरूरत नहीं है, हम लोग को सारा का सारा यहाँ पे लाल लाल निशानी देखने को मिल रहा है। इंटायर सेक्टर यहाँ पे हम लोग को गिरते हुए देखने को मिल रहा है। कोई भी शेयर ऐसा नहीं है IT sector का जिसमें हम लोग को छोटा सा भी हरा निशान देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे पैनिक तो बहुत ही बढ़ेगा ही, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर हमेशा जब भी गिरावट होती है तो डरना एक लाजमी बात है उनके लिए, तो ये होगी, क्योंकि हम भी शुरुआत में ऐसे ही थे, तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें होती थी। सो दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं फैक्ट के साथ आपके सामने रखने वाला हूँ, उसके बाद आप लोगों को भी ये सारी बातें समझ में आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों हम लोग एक एक स्टॉक के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, बट उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना जरूर चाहूँगा।
सो दोस्तों ये जो गिरावट आप लोगों को देखने को मिल रही है, ये कोई नई गिरावट नहीं, इसके पहले भी ऐसी गिरावट हो चुकी थी। आप देख सकते हैं 5 महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे Bajaj finance, Finserv, H D F C bank, H D F C limited, इन चारों स्टॉक में इतनी गिरावट आई थी कि सभी लोग पूछ रहे थे क्या Exit कर ले। तो इस वीडियो में मैंने वो सारी बातें आप लोगों को बता दी थी एंड वही बातें थी कि Exit करके क्या मिलेगा। ऑब्वियसली ये छोटी मोटी गिरावटें होती रहती है, उस टाइम की गिरावटें बड़ी थी। सो दोस्तों यही चीज़ यहाँ पे मैं कंटिन्यू करके आप लोगों को सिखाने की कोशिश करने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बनाऊँ, मतलब मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं Stock Market Classes इस चैनल के ऊपर हम लोग आ चुके हैं। यहाँ पे मैं एंटर कर लेता हूँ, ये ऑलरेडी वीडियोस बना के रखे हुए हैं मैंने। ये देखिए प्लेलिस्ट में अगर आप लोग जाओगे तो आप लोगों के लिए सारे वीडियोस अवेलेबल है। ये देख लेना, और लगभग 3 महीने पहले वीडियोस बनाए। आपका स्टॉक अगर गिर गया है कैसे पता करें कि आगे क्या करना है, बाय करना है, होल्ड करना है कि सेल करना है। सो दोस्तों ये देखिए पहले ही वीडियो बना के रख दिया है और लगभग 98,000 लोगों ने इस वीडियो को देख लिया है। तो इसलिए कहना चाहूँगा दोस्तों ये रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। वन टाइम आप लोग देख के भूल जाते हो तो ये बार बार चेक करना पड़ता है। तो ये वीडियो को जरूर देख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे दे दी है। सो ये वीडियो में सारी बातें बताइए जो मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रूफ करके भी दिखाऊंगा। एंड इसी बातों को मेरा आप चाहो तो ये 3 महीने पुराना वाला वीडियो है उसको क्रॉस वेरीफाई करके देख लेना, आपको यही लॉजिक मिलेगा और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सो दोस्तों ये सारी चीज़ें जैसे मैंने बताया कि रिवीजन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बैटरी को रोज़ चार्ज करते हो, बैटरी को मतलब फ़ोन को रोज़ चार्ज करते हो, राइट? उसी के साथ साथ खाना भी रोज़ खाते हो कि नहीं? तो वैसे भी आपके ब्रेन के लिए भी ये रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Stock Market में जो भागता है वो बहुत ही लिमिटेड होता है, जो गिरता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो इसीलिए ये वीडियोस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं इंडिविजुअल स्टॉक के ऊपर। देखा जाए तो इंडिविजुअल स्टॉक की कोई बात होने वाली नहीं। infosys लगभग साढ़े तीन परसेंट, पौने चार परसेंट डाउन है। अगर हम लोग बात करें tcs की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं परसेंटेज, यहाँ पे भी लगभग ढाई परसेंट की गिरावट है। अगर हम लोग बात करें hcl technology पाँच परसेंट की गिरावट है। बात करें wipro की तो लगभग ढाई परसेंट की गिरावट है। बात करें इन्फो एज की तो यहाँ पे भी लगभग two point eight six percent की गिरावट है। बात करें lnt infotech की लगभग सात साढ़े सात परसेंट की गिरावट है। सो दोस्तों क्या आप लोगों को यहाँ पे समझ में आया? सो दोस्तों यही बात बताने की कोशिश मैंने उस वीडियो में भी की थी, अभी भी कहना चाहूँगा कि आप लोगों ने इससे रिलेटेड एक परसेंट भी डरना नहीं चाहिए। क्यों नहीं डरना चाहिए? क्योंकि दोस्तों ओवरऑल इंटायर सेक्टर यहाँ पे डाउन है। जब इंटायर सेक्टर गिरता है तो कोई टेंशन की बात होती ही नहीं है दोस्तों। एंड ये कल के नैस्डैक ने ही ऑलरेडी दिखा दिया था। नैस्डैक मतलब आप सभी लोगों को जैसे मैंने बताया, एक बार मैं क्लिक कर लेता हूँ। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं नैस्डैक मैंने ओपन किया है, राइट। हम लोग न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज देखते हैं, उसी के साथ साथ DOW JONES देखते हैं। सो नैस्डैक की अगर हम लोग बात करें तो नैस्डैक में भी हम लोगों को जो गिरावट देखने को मिली थी वो हम लोगों को क्लियर कट ये जता रही थी कि नैस्डैक किससे रिलेटेड रहता है। सो नैस्डैक जो ये इंडेक्स रहता है वो रहता है टेक की कंपनी से रिलेटेड, जैसे बैंक निफ्टी का खुद का इंडेक्स है, राइट।
सेंसेक्स अलग इंडेक्स है, निफ्टी अलग इंडेक्स है, वैसे ही DOW JONES पूरा बड़ा इंडेक्स है, नैस्डैक ये टेक कंपनी का इंडेक्स है। सो वहाँ पे हम लोगों को गिरावट देखने को मिली। सो डेफिनेटली टेक कंपनीज या फिर IT sector से जुड़ी हुई कंपनी में आज हमारे इंडिया में भी प्रेशर आ सकता है, उसी का एक हम लोगों को हाईलाइट यहाँ पे मिल चुका था। सो दोस्तों कहने का मकसद एक ही है कि बार बार अगर आप लोग सिर्फ गिरावट के चलते Exit करते रहोगे तो आप लोग कभी भी Stock Market में एंजॉय कर ही नहीं पाओगे। एंड देखा जाए तो ये गिरावट थी ही नहीं, मतलब मैं आप लोगों को प्रूफ करके दिखा सकता हूँ। चलो infosys का शेयर पकड़ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कितना गिरा है, 3.75%, ऑल राइट फाइन। 6 महीने का चार्ट पैटर्न देखते हैं किधर है गिरावट, आपको दिख रही है गिरावट। यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा 6 महीने के रिटर्न्स आज की गिरावट को पकड़ के भी 60% के रिटर्न्स है, 60%। मतलब आप लोग अभी तक यहीं पे अटके हुए हो, शॉर्ट टर्म बस अभी एंटर करो, मुझे गिरावट मिल गई मैं निकल रहा हूँ। सो दोस्तों कोई बात नहीं है, ये ऐसी गिरावटें तो कितनी सारी हो चुकी है, देख लेना। 6 महीने का इतना छोटा पीरियड मैंने सिर्फ आपको दिखाया है, कितना 60% का रिटर्न है, 60%। ऑब्वियसली ये इससे भी ज़्यादा हुआ होगा, 68 रहेगा, 65 रहेगा, वहीं से गिर के 60 देखने को मिल रहा है। बट ओवरऑल बात बताने का मकसद क्या है कि अगर आप हर एक गिरावट पे अगर आप लोग बेचते ही रहोगे, सारे IT sector के शेयर गिर रहे हैं, तो फिर आप लोग हमेशा लॉस ही करते रहोगे। इसमें फ़ायदा ब्रोकर का होगा एंड गवर्नमेंट का होगा, आप टैक्सेस देते रहोगे और ब्रोकरेजेस देते रहोगे। सो दोस्तों ओवरऑल यही कहना चाहूँगा, ये सारी चीज़ें होती रहती है और आगे भी होती रहेंगी। आप लोग खुद यहाँ पे देख सकते हो। अभी एक साल का चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा, ये देख लेना, यहाँ पे गिरावट नहीं हुई थी क्या? हुई थी, यहाँ पे भी आप देख सकते हो। बट आज है ना ओवरऑल ऊपर। रिटेल इन्वेस्टर का प्रॉब्लम क्या है कि शेयर ऊपर गया तो वो ऊपर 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 और सिर्फ ऊपर ही जाना चाहिए, वो गिरावट होनी नहीं चाहिए, मैं एंटर कर रहा हूँ तो। Problem number one. Problem number two, ऊपर गया तो चलो फ्लैट हो जाना चाहिए, ऐसे नीचे नहीं आना चाहिए, वो फ्लैट हो जाना चाहिए, वापस ऊपर फ्लैट फ्लैट, ऐसे तो पेनी स्टॉक के शेयर, शेयर्स रहते हैं, मतलब चार्ट पैटर्न रहते हैं। सो दोस्तों ओवरऑल बताने का मकसद ही वही है कि आप लोग अननेसेसरीली पैनिक होते रहते हो, ये हमेशा कभी ना कभी करेक्शन आते ही रहता है। अगर हम लोग बात करें चलो tcs की, 6 महीने का चार्ट पैटर्न यहाँ पे भी देख लेते हैं, किधर है गिरावट, आपको दिख भी रही है? मुझे तो किधर नहीं दिख रहा है। आप सिर्फ छोटा छोटा चार्ट पैटर्न देख रहे हो। ये देखिए 37% के रिटर्न है। चलो काम कर रहे थे hcl technology, 6 महीने का चार्ट पैटर्न देखो कहाँ है गिरावट, 53, 54% के रिटर्न है। आप आज आए हो और आपको कल मिठाई खानी है, नहीं मिलेगा ऐसा, फिर Stock Market भूल जाइए। ये हमेशा आप ऐसे ही अगर एटीट्यूड रखोगे तो फिर कोई मतलब नहीं। सो यही कहना चाहूँगा कि जिन्होंने भी मतलब हायर लेवल पे खरीदा होगा ऑब्वियसली उन्हीं लोगों को तकलीफ हो रही है। तो मैं एक ही कहना चाहूँगा दोस्तों, कोई टेंशन की बात नहीं है, जितना आप लोग लंबा खेलोगे उतना ही आपके रिटर्न्स बनेंगे। तो यही मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, सजेस्ट इन द सेंस जो एक्सपीरियंस है वो आपके सामने शेयर कर सकता हूँ, इससे ही आप लोगों का आगे फ्यूचर में फ़ायदा हो सकता है। अभी इस कंपनी की बात कर लेते हैं, देख लेना 37% के रिटर्न्स है, राइट। उसी के साथ साथ lnt infotech की बात कर लेते हैं, एक बार देख लेते हैं 6 महीने के रिटर्न्स, तो ये देख लेना 88% के रिटर्न्स है, आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर।
सो ये जो गिरावट है क्या छोटी कितना हुआ, साढ़े आठ परसेंट, लगभग साढ़े सात परसेंट गिरा है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं एटी एट परसेंट के रिटर्न है। सो ये छोटे मोटे गिरावट होते रहेंगे। एंड जैसे मैंने आप लोगों को सिखाया, शुरुआत में ही दिखाया ना मैंने आप लोगों को इतना एनएसई के इस पे, ये देखो पूरा का पूरा जो एंटायर बंच है उसमें हम लोग को लाल निशान देखने को मिल रहा है। सो कोई टेंशन की बात नहीं। जब अगर प्रॉब्लम काफ़ी होती, चलो आपके बाकी शेयर्स हरे निशान में चल रहे और एक आपका सिलेक्ट किया हुआ शेयर ही बार बार नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो हम लोग कह सकते हैं कि कुछ तो गड़बड़ है। जैसे कि अगर हम लोग यूजुअली देखें एफ एम सी जी सेक्टर में सारे एफ एम सी जी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, कोई हाई लेवल पे है, कोई हरे निशान में चल रहा है, बट ITC, ITC दिक्कतों में चल रहा है। सो ऐसे स्टॉक में आप लोगों ने विचार करना चाहिए या फिर चेक करना चाहिए कोई इंटरनल इशू है क्या, तो आप लोगों को समझ में आएगा। जब पूरा का पूरा यहाँ पे ऐसी गिरावट होती है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। एंड यही चीज़ें आप क्रॉस वेरीफाई करके देख लेना, जहाँ पे मैंने अभी आप लोगों को वीडियो का लिंक दे दिया है। और इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को पहले भी ऐसे मतलब एग्जाम्पल दे चुका हूँ, बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम्पल दे चुका हूँ। जैसे कि अगर हम लोग स्कूल की बात कर ले तो आप सभी लोगों को पता है पेपर्स रहते हैं, कभी-कभी होता है ना पेपर बहुत ज़्यादा टफ रहता है, कभी-कभी बहुत सिंपल रहता है, तो वैसे ही पकड़ लो पेपर इतना टफ था कि सभी लोग यहाँ पे फेल हो गए, ऐसे पकड़ लेना। बट अगर सारे स्टूडेंट यहाँ पे पास हो रहे, मतलब हरे निशान में चल रहे एंड कोई एक स्टूडेंट बार-बार लाल निशान में देखने को मिल रहा है, मतलब उस स्टूडेंट में प्रॉब्लम है, ये मैं बोल रहा हूँ उसको रिलेट करके देख लेना, मतलब उस कंपनी में प्रॉब्लम है। सो देखा जाए ओवरऑल तो ये एंटायर सेक्टर में हम लोग को लाल निशान देखने को मिल रहा है। यूएस मार्केट के भी जो IT stock देखोगे तो एंटायर लाल निशान में देखने को मिल रहा है। तो आप लोगों को कोई चिंता की जरूरत है ही नहीं। सो जो लोग यहाँ पे पूछ रहे हैं सर क्या Exit कर ले, Exit किस बात का, लॉस में Exit IT मतलब स्टॉक में, तो दोस्तों बहुत ही मतलब आप बुरी तरीके से यहाँ पे फंस जाओगे, क्योंकि आप कौन से भी स्टॉक में एंटर कर लो फिर तो फिर आप लोगों को नुकसान ही होना है, क्योंकि आप एंटर करने के बाद अगर आप होल्ड नहीं करोगे तो आपको ये बार-बार नुकसान होते ही रहेगा। सो बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं सर कि Stock Market में कौन सा शेयर ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, क्या हम लोग इसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं एक दिन पहले? सो डेफिनेटली दोस्तों कर सकते हैं, कुछ हद तक कर सकते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं ज़रूर इस टॉपिक को कवर करने की कोशिश ज़रूर करूंगा। सो नीचे सिर्फ यस बोल देना तो मैं ज़रूर इसको कवर करने की कोशिश कर दूंगा। सो फिलहाल वीडियो को क्लोज करने से पहले यही कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपके पास IT sector के शेयर्स है तो निकाल मत देना। देखिए गिरावट कितनी भी हो सकती है, अभी साठ साठ सत्तर अस्सी परसेंट रिटर्न देने के बाद अगर वो पाँच परसेंट गिर जाता है तो इसमें क्या बुरा है, वो डेफिनेटली जाएगा ही। बट हम लोगों को चाहिए हंड्रेड परसेंट परफेक्शन। वो शेयर अभी सौ रुपये का है, वो सौ रुपये का शेयर छः सौ पे गया तो हम लोगों को पाँच सौ का प्रॉफिट ही चाहिए। ऐसे नहीं सोचेंगे कि वो छोटा सा करेक्शन दिखा के अगर कल चार सौ साढ़े चार सौ तक आ गया तो चलेगा, तो ऐसा नहीं दोस्तों, हम लोगों को ऊपर ही जाना चाहिए। सो दोस्तों ये सारी चीज़ें छोड़ दो, एग्जैक्टली उसी लेवल पे वो स्टॉक कभी नहीं रुकता, वो नीचे आएगा, करेक्ट करेगा, वापस जंप करेगा, वापस करेक्ट करेगा, वापस जंप करेगा। सो इतना जो पूरा मैंने जो कहानी आप लोगों को यहाँ पे बताई है वो यही एक्सप्लेनेशन के लिए बताई है।
कि यहाँ पे अगर आपके पास IT sector के स्टॉक है तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने लॉस में निकालना नहीं चाहिए, आप लोगों ने यहाँ पे होल्ड करना चाहिए, लंबी अवधि के लिए इसको छोड़ देना चाहिए। फाइनल डिसीजन एज यूजुअल मैं आप ही के ऊपर छोड़ने वाला हूँ। एंड ज़रूर ऊपर आई बटन पे जो वीडियो बताई है उसको ज़रूर चेक करना, उसमें ही ये सारी बातें आप लोगों को अच्छे ग्राफिकल फॉर्म में मैंने बताई है। So that's it, thank you very much दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।